नमस्कार मीत्रों आप सभी का स्वागत है मौक्ष की ज्यान में हम सभी जानते हैं कि भगवान सिरी कृष्ण अपने साथ हमेशा बासूरी रखते थे और उस बासूरी से सभी को मंत्र मुख्द कर देते थे लेकिन क्या आप जानते हैं कि भगवान सिरी कृष्ण को बासुर किसने दी थी अगर नहीं जानते हैं उसा चलिए जानते हैं आग के इस वीडियो में द्वापर यूग के समय जब भगवान सिरी कृष्ण ने धरती पर जन मिलिया तब देवी देवता भेस बदल कर समय समय पर उनसे मिलने आया करते इस दोड़ में भगवान सिरी जी कहां पीछे रहने वाले थे अपने पिरिया भगवान से मिलने धरती पर आने के लिए उत्सूख हुए प Pur Intell Int भगवान सिरी कृष्ण से मिलने जाते हैं तो उन्हें भी अपने साथ कुछ उपहार ले जाना चाहिए जो भगवान सिरी कृष्ण पी रही लगे और वह अपने साथ हमेशा रखे तबी सीव जी को याद आया कि उनके पास रिसी दती जी का महा सक्ति साली हडी पड़ी है रिसी दती जी वही महान रिसी है जिनों ने धर्म के लिए अपने सरीर का त्याग कर दिया था वो अपने सक्ति साली सरीर के हड्यों को सभी को दान कर दिये थे उन हड़ियों की साहता से हेविसुव कर्मा जी ने तिन धनू बिना गांडियों सारंगता था इंद्र देव के लिए वज्र का निर्मान किया था सीव जी ने उस हड़ि को घिस घिस कर एक सुन्दर मन मौक बांसूरी का निर्मान किया जब सीव जी भगवान सिरिक्रिष्ण से मिलने गोकुल पहुँचे तो उन्होंने भगवान सिरिक्रिष्ण को भेट स्वरूप बांसूरी परदान की और उन्हें आसिरवात दिया तभी से भगवान सिरिक्रिष्ण उस बांसूरी को अपने साथ रखते हैं तो दोस्तों आपको आज की जनकारी कैसी लगी आप कोमेंट में अपना विचार जरूर बताना और आप इस वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी को दबा कर नोटिक वेशन बेल को क्लिक कर ले ताकि आपको हमारी नए वीडियो के जनकारी मिलते रहेगी